हेलो एब्रिबन दोस्तों कैसे हूँ आप सब मैंने की राज आप सभी का स्वागत करके हूँ आपके अपने चैनल IQ Startup में दोस्तों सबसे पहले तो मैं आप सभी का धन्यवाद करना चाहूंगे क्योंकि अब हमारी फैपली जो है वो 5,000 से बढ़के 10,000 तक हो चुकी है और इसमें सबसे जादा सपोर्ट आप लोगों का है क्योंकि आप लोगों का सपोर्ट नहीं होता तो हम यहां तक नहीं बहुंच पाई होते तो सबसे पहले मैं आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूंगी इस सपोर्ट को बनाए रखनी के लिए और मैं आपसे आशा करूँगी कि आगे भी आपका सपोर्ट इसी तरह हम पर बना रहेगा दोस्तों बहुत सारे बचों ने कमेंट किया है कि आप कब क्लासेश लेके आ रही हैं आपको रेगुलर क्लासेश मिलने स्टार्ट हो जाएंगी और सब बात करें आगर कि किस तरह की वीडियो पर क्याम कर रहे हैं वीडियो जो होंगे वो बैसिकली अभी 10th और 12th की जो इग्जामिनेशन आ रहे हैं बोर्ट वाले इग्जामिनेशन उस पर जादा बेस्ट होंगी और साथ में हम सबसे पहले बात करेंगे कि कौन कौन से स्लेबस में से उसमें से कट किया गया है स्लेबस में से कौन-कौन सा मतलब जैसे बहुत सारे भी कुरोना के काल के कारण बहुत सारे जो टॉपिक से उनको हटा गिया गया है आपके स्लेबस से तो कौन-कौन से स्लेबस से वह कट किया गया टॉपिक है और क्या-क्या किस तर सबसे पहले जब यह जान लेंगे उसके बाद हमारा फोकस होगा कि objective based क्योंकि अभी बहुत सा आपको पता होना चाहिए कि आपका जो examination होगा उसका pattern change हो चुका है तो pattern change होने के बाद उसमें बहुत सारे objectives होंगे थोड़े बहुत subjective हैं और long answer type question बस दो यकीन है तो इसके बारे में बात करेंगे कि इस तरीके से उसमें pattern बनाया गया है उसके sets किस तरीके से दिये गया है और उसी sets के अनुसार में आप लोगों को बहुत सारे questions भी revise करवाँगी तो यह सारा plan है बहुत जल्दी आप लोगों से वापस मिलने आ रही हूँ नए videos के साथ जिसमें आपको आपके examination को कैसे crack करना है उसको लेके बहुत सारी चीज़ें होंगी तो जुड़े रहे हमारे साथ और ऐसे ही अपना support बनाए रहे के ताकि हम आपके success के थोड़े से कारण बन जाए और आपको अपनी जो life की goal है वो आपको आसाने से achievement मिल जाए तो मिलते हैं आगयाने वाले videos में तब तक के लिए bye bye take care झाले के बनाए